हेलो एवरीवन, welcome और welcome back to my YouTube channel Sangam Pandey. Hope you all are doing well. So friend, आज का ये मेकअप बिल्कुल सिंपल वाला है और बिगनर के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा गाइस। तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लास्ट तक के देखिएगा। मैं अच्छे तरीके से डिटेल से आपको बताऊंगी कि कौन से प्रोडक्ट को कब लगाना चाहिए और कैसे लगाना चाहिए। सो आई होप कि आप लोग को ये हमारा वीडियो पसंद आया हो, ये मेकअप लुक पसंद आया हो। अगर अच्छा लगेगा इस तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। So let's see. So friend, यहाँ पे देख सकते हैं मैं अपने स्किन पे कुछ भी नहीं लगाई हूँ। अभी जो हमारे स्किन है बिल्कुल सिंपल है। सो फ्रेंड, ये है यहाँ पे मैं सबसे पहले जो अपने स्किन पे लगाते हैं वो है सीरम, क्योंकि स्किन केयर हमारे बहुत ज़्यादा अच्छा होता है कोई भी मेकअप से पहले। तो स्किन केयर के लिए मैं यहाँ पे सीरम जो कि जेल टाइप में होता है इस तरीके से, और सीरम से गाइज आपके जो होते हैं लाइक अगर आपके स्किन ड्राई हैं तो वो बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज और स्मूथ हो जाते हैं। और ये लिक्विड फॉर्म में होता है और आप मेकअप के सबसे पहले इसे लगाएंगे तो आपके लाइक आपके स्किन के जितने भी पिगमेंटेशन दाग धब्बे हैं वो भी ख़त्म होंगे साथ साथ में। तो ये अच्छा है और सबसे पहले लगाते हैं जिससे कि हमारा जो मेकअप है थोड़ी सी ग्लोई ग्लोई सा लगे। तो इस तरीके से मैंने अच्छे तरीके से फेस पे मिला ली हूँ सीरम को। और ये स्विच ब्यूटी का सीरम है गाइज, अच्छा सीरम है। एंड गाइज इसके बाद जो मैं यूज़ करने वाली हूँ वो है क्रीम। देख सकते हैं यहाँ पे मैं आप लोग को दिखा दे रही हूँ, मॉइस्चराइज़र क्रीम है यहाँ पे निविया का, निविया सॉफ्ट है। तो अभी विंटर का सीज़न है गाइज, तो इसलिए मैं यहाँ पे निविया का क्रीम यूज़ कर रही हूँ। अदरवाइज़ आप किसी भी सीज़न में किसी टाइप का जो आपको क्रीम सूट करता हो वो यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं। और क्रीम को भी अच्छे तरीके से मिलाना है गाइज, बिल्कुल इस तरीके से, ताकि जो है अच्छे तरीके से आपकी स्किन में ब्लेंड हो जाए। सो देख सकते हैं यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो गया, क्रीम भी हमारे फेस में लग गए। और मैंने ज़्यादा नहीं लगाई थी ताकि जो हमारा स्किन है वो ऑयली ऑयली सा नहीं लगाए लगे। एंड गाइज यहाँ पे मैं प्राइमर लगा रही हूँ। प्राइमर जो होता है वो मेकअप का सबसे पहला वाला होता है प्राइमर। सीरम जो हो गया वो था हमारे स्किन केयर में आ गया था, मॉइस्चराइज़र स्किन केयर में आया था, और ये है प्राइमर। तो ये भी जेल टाइप में ही होता है, इसका जेल टाइप का कंसिस्टेंसी होती है। और इससे गाइज आपके फेस के जितने भी ओपन पोर्स है उसको फील करता है एंड आपके जो फाउंडेशन है उसका बेस स्ट्रॉन्ग करने के लिए आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा स्मूथ हो जाता है।
सो, ये भी अच्छे होते हैं और फाउंडेशन में जाए लाइक कोई भी केमिकल होते हैं गाइज़ आपको लगता है कि हमारे स्किन में जाने के बाद कुछ खतरा हो तो आपको लिए प्राइमर है वो सेफ़ रखता है आपके स्किन के लिए तो प्राइमर लगाना है। देन यहाँ पे नाइन टू फाइव का लैक्मे मैं लगा रही हूँ फाउंडेशन और जब भी फाउंडेशन लगाइए गाइज़ तो उसे अच्छे तरीके से सक कर लीजिए ताकि जो है वो अच्छे तरीके से मिल जाए। एंड यहाँ पे मैं अपने पहले हाथ पे ले रही हूँ और जब भी फाउंडेशन आप लगाएँ गाइज़ तो आपको ऐसा नहीं कि अपने स्किन का कलर कुछ अलग है और आपका फाउंडेशन ये बात का हमेशा ध्यान रखिएगा और आपको उतना ही लगाना है फेस पे फाउंडेशन ताकि आपका जो है वो ओवर ना लगे और अच्छे तरीके से ब्लेंड कर जाए और आपका जो फाउंडेशन है बिल्कुल स्किन टोन का हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और बहुत सारे लोग हैं वो फाउंडेशन को बहुत सारे यूज़ करते हैं बट उतना ही आपको यूज़ करना है गाइज़ जो आपके स्किन पर आ जाए, एक्सेस ना हो। अगर आपको ज़्यादा लगाएँगे गाइज़ तो हो सकता है कि थोड़ा ओवर लगे। एंड यहाँ पे मैं ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ कर रही हूँ और ब्यूटी ब्लेंडर गाइज़ जब भी आपको यूज़ करना होता है, ये पफ शेप में होते हैं। आप चाहे तो किसी टाइप का भी स्क्वायर शेप का भी किसी टाइप का आप यूज़ करते हो और थोड़ी सी आपको मतलब दो मिनट पहले आपको पानी में डिप करके रखना है ताकि जो है वो थोड़ी सी भीग जाए। एंड उसके बाद जो फाउंडेशन को लगाना है गाइज़, आपको ऐसा नहीं कि खींचना है, नहीं नहीं नहीं, आपको टैप टैप करना है। जैसे जैसे आप टैप करेंगे तो आपकी स्किन में अच्छे तरीके से ब्लेंड हो जाएगा, आपको कोई भी बाहरी इफेक्ट नहीं लगाने पड़ेंगे और आपको देखते ही देखते आपको फाउंडेशन का कवरेज भी आ जाएगा और अच्छे तरीके से फाउंडेशन लग भी जाएगा। सो देख सकते हैं यहाँ पे हमारा फाउंडेशन कंप्लीट हो गया है as you can see. And उसके बाद जो मैं यूज़ कर रही हूँ गाइज़, थोड़ी सी अपने मेकअप को लाइट करने के लिए मैं यहाँ पे कॉम्पैक्ट यूज़ कर रही हूँ, जो कि लैक्मे का कॉम्पैक्ट है। मैंने जो भी प्रोडक्ट को यूज़ करी है गाइज़, कोशिश कर रही हूँ कि वो मतलब अफोर्डेबल हो, बिगनर ख़रीद पाए, क्योंकि बिगनर जो होते हैं गाइज़ वो उनको थोड़ी सी ऐसा नहीं कि वो महंगे महंगे प्रोडक्ट को लगाते हैं, नहीं, थोड़ी सी उनकी अपना बजट के अकॉर्डिंग ही लगाते हैं। जैसे जैसे वो अपना एक्सपर्ट हो जाते हैं मेकअप में, देन वो हाई प्राइस के जो भी प्रोडक्ट को बाई करने लगते हैं। स्टार्टअप जो होता है वो मिनिमम रेंज का ही होता है, किसी का भी प्रोडक्ट हो, मैं जेन्युइन बात बता रही हूँ। सो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं कॉम्पैक्ट लग गया है। एंड उसके बाद जो मैं यूज़ कर रही हूँ गाइज ये है आई शेडो। आई शेडो के लिए मैंने जो अपर लीड के लिए यूज़ करी हूँ, जिससे कि मैं आई शेडो को बेस बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैं अपना इस कलर को सेलेक्ट करी हूँ, गोल्डन कलर, एंड अच्छे तरीके से मैं ब्लेंड कर रही हूँ, क्योंकि सारा कुछ ब्लेंडिंग का खेल है गाइज। आप जब तक कि आई शेडो के अच्छे से ब्लेंड नहीं करेंगे तो आपको उतना अच्छा नहीं आएगा। सो देख सकते हैं इस तरीके से आपको ब्लेंड करना है और कोशिश करना है गाइस कि आप बिगनर हो तो ज़्यादा हैवी नहीं करना है और नॉर्मल में ही आपको अच्छे तरीके से मिल जाए। तो आपको ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा कि कौन से कलर कॉम्बिनेशन डालेंगे तो हमारा आई शेडो है वो ज़्यादा सुंदर लगेगा। सो प्लीज़ आप लोग अगर ए आई शेडो लगा रहे हैं तो आप पहले एक दो बार उसके बारे में सोच लें कि मुझे कौन-कौन से कलर को लगाना है। ऐसा नहीं कि लगाते टाइम आप कंफ्यूज हो जाओ। तो बस ये थोड़ी सी बात को आपको माइंड में रखना होता है गाइस। बाकी जो है मेकअप, क्योंकि मेकअप करना आसान है लेकिन आपको थोड़ी थोड़ी सी जो मेकअप की बात होती है वो सारा याद रखना है, आपको दिमाग में रखना है ताकि आपके मेकअप ख़राब होने से बच सके। एंड यहाँ पे मैं थोड़ी सी इस तरीके का ब्लैक शेड ली हूँ ताकि जो हमारा है थोड़ी सी ब्लैक स्मोकी टाइप की आईज का लुक आ जाए। इस तरीके से देख सकते हैं। और आपको ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा भर भर के लेना, नहीं नहीं, हल्का हल्का आपको लेना है और हल्का हल्का लेकर के ही आपको अब स्मज करना है, मिलाने हैं। और मेक श्योर कि आपका जो ब्रश हो वो अच्छी क्वालिटी के होगा इस, तब आपके मेकअप है जो ज़्यादा सुंदर लगेगा और आई शेडो अच्छे तरीके से ब्लेंड होगा। क्योंकि कभी-कभी होता है ना गाइस कि आपके आई शेडो ठीक हैं, आप अच्छे से ब्लेंड भी करते हो, आप जानते हो, बट ब्रश आपके साथ नहीं दे रहा है, तो आपका ब्रश जो है वो अच्छा होना चाहिए। सो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं हमारा आई शेडो है वो कंप्लीट हो गया है और I hope कि आप लोग को हमारा आई शेडो का लुक पसंद आया होगा। और अगर पसंद आया होगा इस तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा मेरे वीडियो को और अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और ये अब यहाँ पे मैं नेक्स्ट लगाने वाली हूँ और I hope कि हमारा जो वीडियो होगा गाइज़ वो आप लोग को समझ में आ रहा होगा, बिगनर के लिए हेल्पफुल होगा। एंड यहाँ पे मैंने आईलाइनर जो लगा रही हूँ गाइज़ वो है ब्लू हेवन का विंग वाली आईलाइनर है। आईलाइनर आपको जब भी लगाना होगा इस तो बिगनर है तो आप कोशिश कीजिए कि विदाउट विंग वाला लगाइए, और क्योंकि ज़्यादा अच्छा होता है। और स्टार्टिंग में अगर आप आईलाइनर लगा रहे हैं तो मे भी थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, बट अगर आप लगातार कंटिन्यू अगर उस काम को करेंगे गाइस तो आपको श्योर वो चीज़ अच्छा होगा, परफेक्ट होने लगेगा टाइम होने के बाद। मुझे भी नहीं आती थी तो थोड़ी सी टाइम लगा था गाइस। उसके बाद अब देख सकते हैं एक ही दो बार में हमारा जो आईलाइनर है वो लग जाता है। और आईलाइनर के लिए गाइस आप कोशिश कीजिएगा कि आप बिगनर हैं तो पतला ही लगाएं, मोटा नहीं लगाएं, क्योंकि मोटा आपको लगा मेकअप टू मेकअप डिपेंड करता है, क्योंकि सिंपल और पतला वाला जो आईलाइनर है वो सारे लुक पे परफेक्ट लगता है।
और फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं हमारा दोनों आईज़ में कंप्लीट हो गए हैं आईलाइनर इस तरीके से। बिल्कुल सिंपल लगाई हूँ और बिल्कुल आ, आप आराम से इस तरीके का आईलाइनर लगा सकते हैं किसी भी आउटफिट के साथ। और मैं आप लोग को अच्छे तरीके से दिखा भी देती हूँ कि किस तरीके से लगा है। So you can see guys अच्छे तरीके से हमारा लग गया है यहाँ पे आईलाइनर। और आईलाइनर जब भी लगाएँ तो गाइज़ आपको थोड़ा सा उसको थोड़ा सा सूखने दीजिए। देन यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ गाइज़ ब्लू हेवन का मस्करा, जो कि अच्छा है, बढ़िया है और अफोर्डेबल के साथ साथ बढ़िया वाला देता है, ओरिजिनल वाला लुक देता है। और थोड़ी सी मैं लोअर लाइसेस पे लगा ले रही हूँ ताकि जो है हमारा आइज़ का लुक है वो ज़्यादा ब्यूटीफुल लगे इस तरीके से। सो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं हमारा आइज़ का मेकअप है वो कंप्लीट हुआ है, बट बट यहाँ पे मैंने अभी काजल नहीं लगाई है। तो kajal is the most important in makeup, eyes makeup. तो आ, काजल होता है वो मेन इम्पोर्टेंट, बहुत ही ज़्यादा बड़ा वाला हिस्सा लेता है आइज़ मेकअप में। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैं इलेटिन का यूज़ कर रही हूँ काजल, जो कि अच्छा खासा है, अच्छा मतलब ब्लैक बोल्ड बोल्ड ब्लैक है। और इसका इलाइटिन का मैं दोनों लाइक काजल और लिपस्टिक का मैंने प्रोडक्ट का रिव्यू शेयर करी है मैं अपने पीछे वाले इसी चैनल के लास्ट वाले वीडियो में, तो आप वहाँ पे ज़रूर देखिए उस वीडियो को। मैं उस वीडियो का लिंक शेयर कर दूँगी मैं इस अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और अच्छा है, अफोर्डेबल के साथ साथ बढ़िया वाला है। और यहाँ पे मैं थोड़ी सी लाइक कॉन्टोर करूँगी ताकि जो हमारा फेस है थोड़ी सी पतला लगेगा इस। तो यहाँ पे मैं इस कलर का ये सेलेक्ट करी हूँ, you can see guys. और जब भी आप कॉन्टोर कर रहे हो गाइस तो आपको अच्छे से ब्लेंड करना होगा। Blending is the most important, तो आप ज़रूर कीजिए अच्छे से ब्लेंडिंग। सो गाइज ये छोटे छोटे मेकअप के टिप्स होते हैं जो कि आपको हमेशा दिमाग में रखना होगा, जिससे कि आपकी मेकअप काफ़ी ज़्यादा सुंदर होगा। एंड यहाँ पे मैं ब्लश के लिए यूज़ कर रही हूँ गाइज, लाइक ऑरेंज शेड है, तो मुझे लगा कि इस ड्रेस पे ऑरेंज शेड लग, लगाना चाहिए। और मैं हमेशा पिंक और रेड के ब्लश ही लगाती हूँ, बट मुझे यहाँ पे लगा कि थोड़ी सी ये कलर भी आजमा के देखती हूँ कैसा लगता है। आप लोग को ये हमारा ब्लश का कलर कैसा लगा वो मेरे को बताइएगा ज़रूर, कमेंट डाउन ज़रूर कीजिएगा गाइज। और इस तरीके से मैंने ब्लेंड कर ले रही हूँ। हमारा जो मेकअप का ब्रश है कुछ कर्व शेप में है, ताकि कॉन्टोरिंग और हाइलाइटर करने के लिए अच्छा होता है, थोड़ी सी कर्व शेप में ब्रश होना चाहिए।
देन यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ हाइलाइटर जो कि स्विच ब्यूटी का हाइलाइटर है। और स्विच ब्यूटी का हाइलाइटर ये मतलब मैंने जब भी मेकअप का वीडियो बना रही हूँ उसके पहले से है। तो मैं हाइलाइटर यही वाला यूज़ कर रही हूँ और मे भी मैं दूसरे हाइलाइटर यूज़ करूँगी नेक्स्ट जब भी कभी मैं मार्केट जाऊँ तो मैं बाई करूँगी हाइलाइटर। लेकिन अभी के लिए मैं हाईलाइनर हाइलाइटर मुझे अच्छा लगता है, परफेक्ट लगता है। एंड गाइज़ यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ आईब्रो पेंसिल, जिससे कि हमारा आईब्रो है वो ज़्यादा सुंदर लगे। और मैं कुछ इस तरीके से स्मज कर ले रही हूँ ताकि जो हमारा आईब्रो का शेप सुंदर लगे और बढ़िया सा लगे। So guys you can see यहाँ पे हमारा आईब्रो का शेप है वो बढ़िया हो गया। और आप देख सकते हैं मैंने ज़्यादा नहीं आईब्रो से आईब्रो पेंसिल लगाई हूँ। और यहाँ पे जो मैं यूज़ कर रही हूँ गाइज़ ये है लिपस्टिक जो कि मैट कलर में है। और इस मेकअप के लिए मुझे इसका कलर का अच्छा लगा लिपस्टिक, तो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, देख सकते हैं। देन यहाँ पे हमारा है ओवरऑल मेकअप है वो कंप्लीट हो गए हैं। देन मैं थोड़ी सी यहाँ पे हेयर स्टाइल कर लूँगी। हेयर स्टाइल में मैंने कुछ नहीं करने वाली हूँ गाइस, सिंपल मैं बाल को खोल के एक क्लिप लगाने वाली हूँ इस मेकअप के लिए। सो देख सकते हैं इस तरीके से मैंने बाल को एक साइड कर ली। और ये ऑल टाइम फेवरेट मेरा हेयर स्टाइल है गाइज। मैं हमेशा इस हेयर स्टाइल को अच्छा लगता है, सारे ड्रेस पे, ये साड़ी पे भी मैं इस तरीके का ही कर लेती हूँ, सूट पे भी, कुर्ती पे भी, सब पे अच्छा लगता है। इस टाइप का सिंपल है और मतलब सोवर सा लगता है। आप कहीं भी मार्केट वगैरह भी जा रहे हो तो इस टाइप का आपका लुक सुंदर लगता है। सो देख सकते हैं यहाँ पे मैं थोड़ी सी कैमरा को ये कर ले रही हूँ ताकि जो है हमारे अच्छे तरीके से आए, ऊपर का कट ना जाए वीडियो में। और यहाँ पे हमारा है हेयर स्टाइल कुछ इस तरीके से बनकर रेडी हो गया। आप लोग को हमारा ये लुक कैसा लगा वो मुझे ज़रूर बताइएगा गाइज। और यहाँ पे जो मैं सबसे मेन इम्पॉर्टेंट अब डालने वाली हूँ वो है इयरिंग। तो ये है इयरिंग ऑक्सीडाइज्ड है गाइज। ये मैंने दिवाली के शॉपिंग में जब मार्केट गई थी तब बाई करी थी। और ये है ब्लैक स्टोन लगे हुए हैं एंड ऑक्सीडाइज्ड है, तो काफ़ी सुंदर और काफ़ी प्यारा है। और क्वालिटी की मैं बात करूँ गाइस तो बहुत बढ़िया वाला क्वालिटी है। और ये मैंने जो सिर्फ ली है सेवेंटी रुपीज़ की इयरिंग है, तो काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है। आप खुद देख सकते हो गाइस कि अगर कम पैसे में कुछ अच्छा प्रोडक्ट मिल जाता है तो काफ़ी ज़्यादा खुशी होता है। सो, ये हमारा यहाँ पे मेकअप है सो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। आप लोग मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं ऐसे ही वीडियो लेकर के आती रहूँगी। सो आज के लिए इतना ही, बाय बाय, टेक केयर।